Hello guys and welcome to my YouTube channel Rana Education. आज हम बात करने वाले हैं hotel, retail and students preference. Guys बहुत ही विचित्र किस्म की सिचुएशन में आज हम आ चुके हैं। मैं आपको फैक्ट की बात बताऊंगा जो आजकल मैं ऑब्जर्व कर रहा हूं और पिछले तीन चार सालों से बहुत कुछ चेंज हुआ है हमारी इंडस्ट्री में। आपने जो थंबनेल पढ़ा है guys, why students are choosing retail over hotel, और ये फैक्ट पे मैं आपसे आपके सामने बात करूंगा। आजकल क्या ट्रेंड आ चुका है गाइस कि बच्चे क्या करते हैं, डिग्री करने के बाद they are doing their degree and after doing their degree वो होटल में नहीं जा रहे हैं, वो जा रहे हैं रिटेल में। ओके, क्यों? क्योंकि रिटेल में उनको सैलरी मिलती है thirty thousand, thirty five thousand या on an average twenty five to thirty thirty के बीच उनको सैलरी मिलती है, या थर्टी फाइव फोर्टी के बीच में उनको सैलरी मिलती है। और होटल की सैलरी देता है दस हजार, ग्यारह हजार, बारह हजार। शर्म कर लो यार होटल वालों, शर्म कर लो। मतलब आने वाले टाइम में I am warning you, this is alarming situation guys. आने वाले टाइम में होटल वालों को एम्प्लॉयज नहीं मिलेंगे, वो एम्प्लॉयज ढूंढते रहेंगे। बच्चे ये डिग्री करने के बाद रिटेल में चले जाएंगे, क्योंकि कहां वहां कम से कम उनको एक एक फाइनेंशियल मोटिवेशन तो है। आपके पास क्या है होटल वालों, बारह घंटे आप काम करवाओगे, चौदह घंटे आप काम करवाओगे, हैं सैलरी के दे, देंगे आप दस हजार, ग्यारह, बड़ी हद पंद्रह हजार सैलरी। अरे दिल्ली जैसे शहर में, बेंगलोर मुंबई में पंद्रह हजार सैलरी आप देने वाले हैं ना, आप अकोमोडेशन देंगे, कैसे कोई सर्वाइव करेगा यार? मतलब this is high time, हद है आपकी सोच पे। मैं अगर अपनी बात करूं, दो हज़ार आठ में जब मैंने होटल को ज्वाइन किया था, मेरी उस टाइम सैलरी आठ हज़ार थी। ओके, और उस टाइम पे सोने का भाव क्या था, दस ग्राम आठ हजार रुपए का। अगर मैं महंगाई की बात करूं ना, आज की डेट में महंगाई कहाँ है, सोना आज की डेट में पचास हजार हो गया दस ग्राम, और होटल वालों की सैलरी क्या हुई है, आठ हजार से बारह हजार, पंद्रह हजार। I am talking about starting salary यार, स्टार्टिंग सैलरी मतलब तुम कुछ तो एक एक कुछ तो बच्चों को मोटिवेशन दो। एक बच्चा चार लाख रुपए लगा के ये होटल मैनेजमेंट की डिग्री करता है, फिर वो होटल में प्लेसमेंट में बैठता है और उसको सैलरी क्या ऑफर होती है, दस हजार, पंद्रह हजार। वो भी कोई आपकी फिक्स नहीं है, आप बार्गेनिंग करते हो कि भैया पंद्रह बारह ले लोगे, चौदह ले लोगे, चलो पंद्रह में बात फिक्स होगी। अरे this is high time. मैं फैक्ट्स पे बात करूंगा। इस साल का डाटा जो है ना एन सी एच एम का, बारह हजार बच्चों ने एनरोल किया था, बारह हजार बच्चों ने जो फॉर्म भरा था एन सी एच एम एग्जाम का, उसमें से सिर्फ छह, साढ़े पांच या छह हजार बच्चों की एडमिशन हुई है। This is alarming, बहुत बड़ी आपके लिए एक खतरे की घंटी है, क्योंकि यही जो डाटा है ना, आज से चार पांच साल पहले पच्चीस पच्चीस हजार बच्चा ये एग्जाम देता था, पर इतना डीमोटिवेटिंग हो चुका है इस इंडस्ट्री में, इतनी डीमोटिवेशन फैल चुकी है, कोई नॉर्म्स नहीं है, कोई रूल्स नहीं है, कोई बारह घंटे काम करवा रहा है, कोई पंद्रह घंटे काम करवा रहा है। अरे यार कुछ तो कुछ तो अपना स्टैंडर्ड रख लो। ये आप सबके लिए, होटल वालों के लिए मेरी तरफ से एक सजेशन है। अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है, अपनी एक जो आपकी एसोसिएशन है वहां पे मीटिंग वगैरह करो और एक स्टार्टिंग सैलरी बीस पच्चीस हजार पे फिक्स करो। स्टार्टिंग कम से कम पच्चीस हजार तो कर ही दो भैया।
नहीं तो बच्चे पता क्या कर रहे हैं, बच्चे डिग्री करके ये तो फॉरेन चले जाते हैं, क्योंकि वहां पे उनको, वहां पे लेबर लॉ स्ट्रिक्टली इंप्लीमेंटेड है भैया, वहां पे काम वर्किंग आवर्स कम होते हैं, सैलरी अच्छी होती है। या बच्चे हायर एजुकेशन कर रहे हैं, या बच्चे टीचिंग में आ रहे हैं, या बच्चे रिटेल में जा रहे हैं। होटल में तो इतनी डीमोटिवेशन फैल चुकी है, सैलरी आप दें। I know, मुझे पता है कि ये डिग्री करने के बाद जो बेस्ट प्लेटफॉर्म है वो होटल ही है, लेकिन वो जो दौर है वो दस पंद्रह बीस साल के बाद आएगा। अगर कोई एंट्री लेवल, और मैं ये एंट्री लेवल की बात कर रहा हूँ, है ना, सारे तो M T, O C L D, ओसर, step, ये सारे तो क्वालिफाई कर नहीं पाएंगे, है ना। बहुत से बच्चे एंट्री लेवल पे ही जाते हैं और वो फिर पंद्रह बीस साल काम करेंगे, वो भी इंडस्ट्री को छोड़ देते हैं। ना टाइम पे प्रमोशन है, ना टाइम पे मतलब कोई मोटिवेशन है ही नहीं। मैं पिछले दस बारह साल से टीचिंग प्रोफेशन में हूँ। जब मैं पुराने बच्चों से मिलता हूँ, मैं पूछता हूँ भैया कौन से होटल में हो? सर मैं क्रूज में हूँ, सर मैं फॉरेन में हूँ, सर मैं हायर स्टडी कर रहा हूँ, सर मैं टीचिंग में आ रहा हूँ, सर मैंने होटल छोड़ दिया है, सर मैं मैं ना मैं रिटेल में चला गया हूँ। अभी मैं किसी का नाम नहीं लूंगा। अभी I H M Shimla में दो कंपनीज आई थी, रिटेल वालों ने ऑफर किया thirty five forty thousand per month और होटल वालों ने ऑफर किया बारह हजार चौदह हजार, वो भी अकोमोडेशन के बिना। यार आजकल के बच्चों में वो पेशेंस लेवल नहीं है, है ना, कि आप वो बच्चे स्ट्रगल करेंगे फिर बाद में ग्रोथ करेंगे। बच्चों को स्टार्टिंग में मोटिवेशन चाहिए, तो आपके लिए बेस्ट है कि अपने सैलरी स्ट्रक्चर को रिवाइज कर लो टाइम से, नहीं तो आने वाले टाइम में आपको एम्प्लॉयज ही नहीं मिलेंगे। You will run short of employees. This is my warning, this is my suggestion, this is my observation. मैं किसी पर्टिकुलर होटल का नाम नहीं लिया है, मैं बस एक जो मेरे पर्सनल ऑब्जर्वेशन है मैंने आप सबके साथ शेयर की है। गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इस वीडियो को आग लगा दो, शेयर करो इस वीडियो को, इस वीडियो को हर एक होटलियर के पास पहुंचाओ। गवर्नमेंट तक ये वीडियो पहुंचना चाहिए ताकि उनकी आंखें खुले, कोई पॉलिसी बने, आपकी जो वर्किंग आवर्स है कम से कम नौ नौ nine hours ten hours fix हो जाए और आपकी स्टार्टिंग सैलरी फिक्स हो जाए। लाइफ में स्टेबिलिटी ना सबको चाहिए होती। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा तो प्लीज इसको शेयर करो एंड मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक बाय बाय, टेक केयर।